So, Hey Guys, Welcome back to LP Blogs. I hope आप सब आच्छी होंगे. आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिए. ओके जल्दी आगे वीडियो में. तो सबसे पहले डोकुमेंट्स की बात कर लेते हैं. एक तो आपको ओर्जिनल पास्पोर्ट लेके जाना है. पास्पोर्ट की फ्रण्ट और बैक की दोज़ों को भी लेके जाना है. हैप आईडिय लेके जाना है. और जैसे कि मेरे तो मेडिकल वीजा लगने से पहली ही हो गया था. तो मेरे पास को CO थीए नहीं. कहीं बाई बोलते हैं कि COEV लेके जाना है. लोगिन कोई ज़रूरत नहीं है अगर नहीं आपके पास है तो कोई दिकत नहीं है बस डोकमेट्स नहीं है भाक्ष Tina अगे चलते हैं कि अब बात करते हैं फीज कैसे कटेगी और कितनी कटेगी तो फीज आप या तो काड़ी साथ पयमट कर सकते हो यह फिर कैश कर सकते हो दूसरा जो मेरी फीस कटी थी वो थी 5970 मैं आपको साइट में शो भी कर दूँगा तो पहले कम कटी थी पर आप इतनी कटी थी जब आप चाओगे तो आप तो मेरा मेडिकल टैस्ट हो था मुहाली मैक्स होस्पिटल में जैसे आप वहाँ पी जाओगे आपको सी कटी आपको जाना है और वीजा टाइप जैसे मेरा स्टडी वीजा था तो मैंने स्टडी वीजा लेकर दिया था उसके बाद आपको वह सेकंड फ्लोर में बेज देगा वहाँ पी जाके सबसे पहले तो आपको फीस कटवाने पड़ेगी वही 5970 उसके बाद आपके ट्रेस चेंज होगी वह इसकी तो पैंट रखते हैं वहाँ को पूरे निकालने पड़ते हैं उसके बाद आपको एक दूसरे कामटर बेस दिया जाएगा वहाँ पर जाके आपके एक फोटो होगी बेसिक डिटेल पुछेंगे इससे ज्यादा पुछने उसके बाद फिर मेरी आइस चेक होई थी वेट हाइट उसके बाद यूरेन चेक हुआ था और लास्ट जो था चेस्ट चेक होई थी एक्सरे हो था मतलब की और उसके बाद डोक्टर से बात कराई थी उन्होंने पुछा था कि कोई आपकी मेडिकली कोई प्रोब्लम चल रही हो कोई आप पहले ओपरेशन हुआ तो मैंने सम्में नोई बोला था और आपके वैक्सिनेशन सेटिफिकेट भी देखेंगे वह और उसके बाद आपको एक टेवल पड़ा के आपकी चैस्ट चैक करेंगे कि कोई कट वैट या फिर कोई ओप्रेशन तो नहीं हुआ वहां सबसे क्लियर करके आपको सिता घर बेज़ देंगे और कुछ नहीं वहां होता कोई घब्राने वाली बात नहीं